Hello guys, welcome back to another video. कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है ऋषभ फ्रॉम mensquats.com और आज मैं आप लोगों के लिए एक और gym equipment की रिव्यू वीडियो लेकर आया हूं अपने होम जिम से। तो आज मैं रिव्यू कर रहा हूं Leeway Fitness का हैक्स ट्रैप बारबल, और ये ट्रैप बारबल बहुत ही यूनिक है और बहुत ही इकोनॉमिकल है अपने प्राइस को देखते हुए। और ट्रैप बारबल के बारे में अगर आप लोग जानते होंगे तो एक स्पेशलिटी बारबल है जो कि सिर्फ आप डेडलिफ्ट एक्सरसाइज के अंदर मेनली यूज करते हैं, और अगर आप चाहें तो शोल्डर एक्सरसाइज के अंदर भी यूज कर सकते हैं, आप फार्मा बॉक्स कर सकते हो या फिर बारबल shrugs कर सकते हो जो कि आपके ट्रेपेजियस मसल को काम करती है। तो ट्रैप बारबल की जो ऑडियंस होती है ना, वो लोग खरीदते हैं जिनको स्ट्रेट बारबल से डेडलिफ्ट करने में थोड़ी मुश्किल होती है, जैसे कि बिगनर बिगनर आदमी स्ट्रेट बारबल से डेडलिफ्ट करेगा तो उसकी बैक आर्क होगी, उसकी स्पाइन पे प्रेशर जाएगा और एक इनकरेक्ट फॉर्म के अंदर वो डेडलिफ्ट कर देगा। कंपैरेटिवली जब आप ट्रैप बारबल के ऊपर डेडलिफ्ट करते हैं तो आपकी रेंज ऑफ मोशन कम होती है, because यहाँ पे आप देख रहे हो हैंडल एलिवेटेड है तो आपकी रेंज ऑफ मोशन कम होगी, आप ज्यादा अपराइट होके खड़े हो पाओगे, आपकी स्पाइन एक कंफर्टेबल पोजीशन के अंदर आएगी और आपकी ओवरऑल फॉर्म इंप्रूव होगी, जिसकी वजह से डेडलिफ्ट करना आपके लिए एक सेफ और सिक्योर एक्सरसाइज बन जाएगी। और जब आप ट्रैप बारबल के ऊपर डेडलिफ्ट करना सीख लेंगे तब आप रेजोनेट कर पाओगे वही चीज अपने स्ट्रेट बारबल deadlift के ऊपर किसी भी जिम के अंदर या फिर किसी भी कंपटीशन के अंदर। तो एक बिगनर भी और एक प्रो एथलीट भी ट्रैप बारबल यूज करता है। अगर उसे अपना ज्यादा पावर आउटपुट चाहिए तो इस ट्रैप बारबल को यूज करने से उसकी जो मूवमेंट है और जो उसकी मैक्स डेडलिफ्ट है वो इंप्रूव होती है। इसकी वजह से ट्रैप बारबल लोग खरीदते हैं। आज से पहले मार्केट के अंदर इतने अच्छे ट्रैप बारबल्स नहीं थे। अगर आपने ढूंढने की कोशिश करी हो एक दो साल पहले, इतने लंबे ट्रैप बारबल्स और इतने सही डायमेंशन के साथ आपको नहीं देखने को मिला करते थे। जो थे वो आपने अमेजोन पे देखा होगा, दो से चार हजार रुपए के बीच में आते हैं सिल्वर कलर के बारबल, और इससे काफी छोटे होते हैं। ये इक्वल लेंथ का है। अगर आपने Olympic बारबल है आपके पास, ये इक्वल लेंथ का ही आपको मिलने वाला है। ये थोड़ा ब्रॉड है तो आपके घर के अंदर थोड़ी ज्यादा स्पेस लेगा या फिर आपके जिम के अंदर थोड़ी ज्यादा स्पेस लेगा, बट ये डायमेंशन बिल्कुल सही है, एक अच्छे ट्रैप बार होने की निशानी है। अगर आपने रोग फिटनेस का टीबी टू ट्रैप बारबल देखा होगा तो ये यूएस मार्केट का सबसे बेस्ट इकोनॉमिकल ट्रैप बारबल है। आपने टीबी टू के नाम से आप सर्च कीजिएगा और वो वहां का बहुत बेस्ट बारबल है, और यहाँ पे वो सेम स्पेसिफिकेशंस Leeway Fitness ने इस ट्रैप बारबल के अंदर डाल दिए हैं। तो ये आपके इंडिया का बेस्ट इकोनॉमिकल ट्रैप बारबल बन गया है। अगर आपको एक ट्रैप बारबल चाहिए तो मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप Leeway Fitness का ये ट्रैप बारबल बिल्कुल खरीद सकते हैं। अब ये ट्रैप बारबल के अंदर आपको क्या क्या मिलता है वो मैं आपको आगे वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो अगर आपको एक ट्रैप बारबल खरीदने में इंटरेस्ट है so please watch this video till the end.
Now before we get into the review of this hex trap bar, इसके डायमेंशंस के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा है ये hex trap bar काफ़ी लंबा और चौड़ा बारबल है, जो कि ये है भी। और अगर आपने कभी स्ट्रेट, अ, बारबल खरीदा है तो ये आपको Olympic साइज का बारबल 20 किलो का मिल जाएगा। बट यहाँ पे हेक्स ट्रैप बार्स पे जब आप शिफ्ट करोगे तो ये बारबल आपको Leeway Fitness का ये 22 किलो का हेक्स ट्रैप बारबल है। वो भी सिर्फ इस वजह से because इसके अंदर जो ट्यूबिंग है ये हॉलो ट्यूबिंग है और यहाँ पे अंदर का जो मटीरियल है वो पूरा एलॉय स्टील है, अंदर से भरा हुआ है और ये अंदर से थोड़ा खोखला है, इसकी वजह से इसका वेट 22 किलो तक मैनेज कर दिया है कंपनी ने। और भी आप ब्रांड्स के hex trap bar देखोगे वो छब-, 24 किलो या 26 किलो तक के भी जाते हैं। बट यहाँ पे अगर आप स्ट्रेट बारबल से hex trap bar पे शिफ्ट करते हो तो सिर्फ आपको 2 किलो का इजाफा देखने को मिलेगा, जो कि ज़्यादा नहीं है और आपको ज़्यादा अजीब नहीं लगेगा। अगर हम इसकी ओवरऑल लेंथ के बारे में बात करें तो इसकी ओवरऑल लेंथ 86.22 इंचेस की है, इस एंड से लेके इस एंड तक। तो ये ऑब्वियसली काफ़ी लंबा बारबल है। और अगर आपको दिख रहा होगा कि इसकी रैकेबल लेंथ भी है, तो ये जो मेरे स्क्वाट रैक है ये 50 इंचेस की स्पेस है इसके बीच में, और ये जो इसकी रैकेबल लेंथ है ये 53 इंचेस की है। तो मेरे को अभी 3 इंचेस तक की अलाउंस मिल जाती है, आगे पीछे मैं शिफ्ट कर सकता हूँ। तो आप देख रहे हो इसकी रैकेबल लेंथ है। अगर किसी को बारबल shrugs करने हैं या फिर शोल्डर प्रेसेस करनी है या फिर चेस्ट प्रेसेस भी करनी है ट्रैप बार्स पे, जो कि करना थोड़ा अजीब लगता है because काफ़ी वाइड बारबल है, वो भी इसे उस अपनी स्क्वाट रैक के ऊपर रख के बेंच ला के ये सब चीज़ें कर सकता है। तो आपको कोई भी बारबल जैक की ज़रूरत नहीं है प्लेट्स लगाने में, आप इसे रैक करिए और प्लेट्स के अंदर डाल सकते हैं और अपनी कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो रैकेबल लेंथ होना एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है हेक्स ट्रैप बार्स के अंदर। सारे hex trap bars rackable length के नहीं आते, जो कि इसमें बहुत अच्छी बात है। अगर आप इस ट्रैप बार का स्टैंडिंग स्पेस देखेंगे और हैंडल का स्पेस देखेंगे, हैंडल से हैंडल तक का स्पेस है आपको 24 इंचेस का मिल जाता है और इस पोस्ट से लेके इस पोस्ट तक का आपको स्टैंडिंग स्पेस मिल जाता है 25.59 इंचेस, which means अगर आप एक लंबे इंडिविजुअल हैं, आपकी कदकाठी अच्छी है, शोल्डर्स बड़े-बड़े हैं आपके, तो इतना 24 इंचेस का हैंडल स्पेस होने के बावजूद भी आपकी एल्बोज कभी आपके शरीर से टकराएंगे नहीं जब आप श्रग्स कर रहे होगे या फिर फॉर्म ऑफ बॉक्स में कभी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मेरे लिए ये सफिशिएंट रहता है, मेरे को कभी ऐसी कोई दिक्कत आई नहीं। और दूसरे ट्रैप बार्स के अंदर हैंडल स्पेस 22 इंचेस का रख देते हैं, जिसकी वजह से कुछ लोगों को दिक्कत होती है, बट इसमें 24 इंचेस का है और स्टैंडिंग स्पेस भी आपको इनफ मिल जाता है बैलेंस आउट करने के लिए इस बारबल को। आप साइड में आएंगे आप तो देखेंगे कि यहाँ पे आपको डुअल grip मिल जाती है, which means ये वाला जो हैंडल है ये आप डेडलिफ्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं अगर आपको एक रेंज ऑफ मोशन कम चाहिए तो। और ये हैंडल आपको अलग से अटैच करना पड़ेगा, इसके साथ आपको यहाँ पे बोल्ट्स मिल जाएंगे। ये वेल्डेड नहीं है फ्रेम के साथ, नीचे वाला हैंडल वेल्ड करके दे रखा है इन लोगों ने। ऊपर का जो हैंडल है ये 28 mm का इसका शाफ्ट डायमीटर है और नीचे वाले हैंडल का आपको 35 mm का शाफ्ट डायमीटर मिल जाएगा, which means नीचे वाला हैंडल ज़्यादा मोटा है और ऊपर वाला हैंडल की जो ग्रिथ है, जो डायमीटर है, वो कम रखा गया है। कम डायमीटर होने की वजह से आप पुलिंग मूवमेंट इसके साथ ज़्यादा अच्छी तरीके से कर सकते हैं। ये अगर आप हैंडल चाहें तो आप डेडलिफ्ट्स में यूज़ कर सकते हैं और नीचे वाला हैंडल्स आप श्रग्स एक्सरसाइज में या फिर शोल्डर प्रेसेस में ज़्यादा यूज़ अच्छी तरीके से कर सकते हैं और आइदर वे आप कोई भी हैंडल यूज़ कर सकते हैं।
नलिंग इसके ऊपर काफ़ी पैसिव दे रखी है, ज़्यादा शार्प नल नहीं है। पाउडर कोट होने की वजह से इसका नल काफ़ी ज़्यादा डिमिनिश हो गया है, बट ये वाला जो नल है ये अब मेरे को हल्का लगा स्लाइटली, और नीचे वाला नल थोड़ा अग्रेसिव मेरे को इस नल से ज़्यादा लगा, जो कि मैंने फील करा है अपने वर्कआउट्स के बीच में। आगे बढ़ते हुए हम इस ट्रैप बार की स्लीव लेंथ के बारे में बात कर लेते हैं। स्लीव जहां पे आप एक्चुअली में अपनी वेट प्लेट्स डालोगे और अपनी डेडलिफ्ट एक्सरसाइज को परफॉर्म करोगे। देखिए वैसे तो इस ट्रैप बार के अंदर आपको काफ़ी लंबी स्लीव मिलती है, देखिए यहाँ पे एंड होती है, बट ये जो आप देख रहे हो मेटल का पीस, यहाँ पे आके आपकी वेट प्लेट्स का जो सेंटर है वो रुक जाएगा, इससे ज़्यादा आप इसको आगे नहीं खिसका सकते। और स्लीव आपको मिल जाती है 16.14 इंचेस की, जो कि नॉर्मल अगर आप ओलंपिक साइज बारबल भी देखोगे उसमें भी आपको 16 इंचेस तक की स्लीव मिल जाती है। नॉर्मली ट्रैप बार के अंदर लंबी स्लीव दे सकते हैं ये लोग, बट पता नहीं किस रीज़न की वजह से नहीं देते हैं। और स्लीव लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट करती है, आप कितनी मैक्स अपनी डेडलिफ्ट को लेके जा सकते हो। जैसे कि मैंने आपको बताया 500 किलो तक तो ये बारबल आपका ईजिली वेट हैंडल कर सकता है, बट आपकी वेट प्लेट्स पे ये सब कुछ डिपेंड करता है। जैसे आप देखिए मेरे पास काफ़ी मोटी मोटी वेट प्लेट्स हैं, बम्बर प्लेट्स। तो बम्बर प्लेट्स अगर मैं ये साइज़ की इसके अंदर डालूंगा तो ये स्लीव जल्दी भर जाएगी और 200 किलो से पहले ही मुझे लगता है कि ये पूरी स्लीव लास्ट तक यहाँ पे भर जाएगी, तो मैं इसे ज़्यादा लोड नहीं कर सकता। अगर आप 300 किलो, 350 किलो या फिर 250 किलो भी आप trap bar deadlift करना चाह रहे हैं तो बम्बर प्लेट्स के साथ आप नहीं कर पाओगे। अगर आपके पास पावर लिफ्टिंग प्लेट्स है उसके साथ आप ईजिली इस ट्रैप बार को आप उसके मैक्सिमम तक लोड कर पाओगे।
अब आगे अगर मैं आपको इस ट्रैप बारबल की बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताऊं तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा सॉलिड है। जैसे कि मैंने इस ट्रैप बारबल को अनबॉक्स किया और अपनी डेडलिफ्ट एक्सरसाइज के अंदर यूज़ किया, बिल्ड क्वालिटी मेरे को बहुत ही ज़्यादा सॉलिड फील हुई। और क्यों ना हो, because ये ट्रैप बारबल पूरी तरीके से एलॉय स्टील के साथ बनाया गया है और कोई भी दूसरा मटेरियल इस ट्रैप बारबल के अंदर यूज़ नहीं किया गया जो कि लास्ट में जाके टूट जाए, फ्रेजाइल हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। और अनबॉक्स करने के बाद ये ट्रैप बारबल प्री असेंबल्ड आता है, कुछ ज़्यादा इसमें अटैचमेंट करने की जरूरत नहीं है। सिर्फ ये जो हैंडल्स है ना, ये हैंडल्स आपको अलग से मिलेंगे जिसको आपको लास्ट में बोल्ट के साथ इसके मेन फ्रेम के साथ इसे अटैच करना पड़ेगा। अदरवाइज ये प्री असेंबल्ड ही है, सिर्फ आपको हैंडल्स अटैच करने हैं और ये सिंगल पीस कंस्ट्रक्शन जैसी फील आपको देने लगेगा। जैसे कि अगर आप एक Olympic size barbell straight barbell buy करते हैं, जैसे कि वो देता है, उसके अंदर आपको कोई भी अटैचमेंट करने की जरूरत नहीं है, इसके अंदर सिर्फ आपको हैंडल्स लगाने हैं और फिर ये बिल्कुल एक पीस बन जाता है। स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छी है, ब्लैक कलर के अंदर पाउडर कोट होने की वजह से ये बिल्ड क्वालिटी को और ज़्यादा एनहेंस कर देता है। ये आपका लाइफ लॉन्ग ड्यूरेशन चलने वाला है और इसके ऊपर कोई भी रस्ट नहीं आने वाली, तो बिल्ड क्वालिटी को पूरे नंबर है। नाउ ये ट्रैप बारबल आपके किसी भी नॉर्मल जेनरिक स्ट्रेट बारबल से ज़्यादा ड्यूरेबल बनाया गया है, because हमें मानना पड़ेगा कि जब आप नॉर्मल जिम में जाते हो जिसकी फीस पाँच सौ हज़ार रुपये है, वो लोग एक स्पेशलिटी बारबल अफोर्ड नहीं कर सकते या फिर एक I P F approved power lifting barbell आपके लिए नहीं ला के रख सकते, because उसकी कॉस्ट ही बीस से छब्बीस हज़ार रुपये तक जाती है।
जो कि काफ़ी अनअफोर्डेबल हो जाता है। उसके ऊपर आप बाकायदा बिल्कुल 500 किलो तक लिफ्ट कर पाओगे, बट जेनरिक बारबल्स के ऊपर अगर आप 200-250 किलो भी लिफ्ट करोगे तो वो बारबल टेढ़े हो जाते हैं और उसकी नल्ले भी कुछ ठीक ठाक नहीं होती है, जिसकी वजह से आपकी डेडलिफ्ट फिसलती है। उसकी बजाय जिम ओनर्स एक ट्रैप बारबल खरीद सकते हैं जो कि काफ़ी अफोर्डेबल होता है, बारह हज़ार रुपये की रेंज में आ जाता है। तो सिर्फ चार पाँच हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा देके एक ट्रैप बारबल खरीद लीजिए, जिसकी वेट हैंडलिंग कैपेसिटी 500 किलो है। और भी बहुत सारी चीज़ों के अंदर आपको ये ट्रैप बारबल यूज में आएगा, जिसकी वजह से मैं आपको बिल्कुल कहूँगा कि आप अगर एक स्पेशलिटी बारबल ढूंढ रहे हैं तो सबसे पहले आपको एक ट्रैप बारबल खरीदना चाहिए, बिकॉज ये इनएक्सपेंसिव होता है कंपेरेटिवली किसी भी दूसरे स्पेशलिटी बारबल से। अब सारी छोटी से छोटी बात करने के बाद इस ट्रैप बारबल के बारे में अब डायरेक्टली बात कर लेते हैं। ये ट्रैप बारबल आपको कितने रुपए का मिलने वाला है। देखिए, अगर आप अमेजोन से इस ट्रैप बारबल को बाय करते हैं तो ये ट्रैप बारबल आपको तेरह हज़ार छह सौ उनचास रुपए के ऊपर अमेजोन पे बिकता हुआ दिख जाएगा। और साथ ही में Leeway Fitness का एक और ट्रैप बारबल आता है जो कि मल्टी ग्रिप ऑप्शन के साथ आता है और उसके जो स्लीव्स हैं वो ऊपर उठे हुए रहते हैं, विच मीन्स कि ये उस ट्रैप बारबल को अगर आप जमीन पे भी रखोगे तो आप इजीली प्लेट्स उसके अंदर डाल सकते हो और उसके अंदर आपको मल्टी ग्रिप ऑप्शंस मिल जाते हैं हैंडल्स के अंदर, तो आप उसे किसी भी हैंडल से पकड़ के लिफ्ट कर सकते हो एज पर योर कन्वीनियंस। अगर आपके हाथ ज़्यादा मोटे हैं तो आप ज़्यादा मोटे हैंडल ले सकते हो। वो ट्रैप बारबल आपको बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिल जाएगा अमेजॉन के ऊपर, जो कि एक रुपये कम है, तो आपको इक्कीस हज़ार रुपये का वो ट्रैप बारबल मिलेगा। बट अगर आप एक और अच्छी डील चाहते हैं तो Leeway Fitness की वेबसाइट भी है, जहां पे आपको ये वाला ट्रैप बारबल बारह हज़ार आठ सौ तीस रुपये का बिकता हुआ दिख जाएगा, जो कि अमेजोन से काफ़ी लोअर प्राइसेस है। साथ ही में अगर आप Leeway Fitness से ही ये ट्रैप बारबल बाय करने की सोच रहे हैं तो आप मेरा 5% डिस्काउंट कोड और अवेल कर सकते हैं। तो आप mensquats05 डिस्काउंट कोड जब checkout के समय डालोगे कूपन कोड के सेक्शन के अंदर, तो इसका प्राइस और फर्दर रिड्यूस हो जाएगा, विच मीन्स कि ये ट्रैप बारबल आपको बारह हज़ार वन एट्टी नाइन रुपीज़ में लगभग मिल जाएगा, जो कि अमेजोन के प्राइस से काफ़ी ज़्यादा कम है। तो अगर आप इस ट्रैप बारबल को बाय करने जा रहे हैं तो आप, मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप Leeway Fitness की वेबसाइट से इसे बाय करें, वहां पे आपके पैसे कुछ ज़्यादा बच जाएंगे। ओवरऑल ट्रैप बारबल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, प्राइस बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। इसी वजह से मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि ये best affordable best value trap barbell है इंडिया के अंदर। और भी कंपनीज ट्रैप बारबल बेचती हैं, सिमिलर दिखता है बिल्कुल, बट वो अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार रुपये के बारबल्स बेचती हैं। और ये जो मैंने आपको बताया ना twelve thousand one ninety nine rupees, ये सब चीज़ें लगा कर है। इसके ऊपर आपको अलग से जीएसटी नहीं देनी, आपको अलग से कोई डिलीवरी चार्ज नहीं देना। ये फाइनल प्राइस है ट्रैप बारबल का, जो कि बहुत ही अफोर्डेबल बनाता है, जो कि मासेस जो जिम ओनर हैं जिनको एक बजट के अंदर ही ट्रैप बारबल्स लेने हैं या फिर कोई भी स्पेशलिटी या फिर प्लेन बारबल्स भी उन्हें लेने हैं, तो बारह हज़ार रुपये तो वो इजीली स्पेंड कर सकते हैं, बिकॉज जेनरिक बारबल्स भी इतने सस्ते नहीं आते हैं, आठ दस हज़ार रुपये के तो वो भी आते हैं। तो इसकी बजाय आप एक स्पेशलिटी बारबल खरीद सकते हैं और ये आपको आपके जो जिम है उसको एक फ्रेश लुक भी देगा और एक एक्स्ट्रा एलिमेंट ऐड करेगा आपके जिम के अंदर। सो, अगर आपको ये ट्रैप बारबल खरीदना है तो बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं डाल दूंगा। अगर आपको पसंद आई हो ये वीडियो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then bye bye, tata, take care, bye.
I see ya free falling with your parachute pants. Look like the Vegas Strip lighting up when you dance. Got your threads dripping with the glitz and the glam. Ain't nothing gonna hold you back. Rolling red carpet everywhere that you go. Talking so smooth, caviar on the road. Now you're seeing stars.